अस्सलाम friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ प्रॉन्स और तुरई की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों ये खाने में। और इसे आप गरम-गरम सर्व करो तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे आप रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हो। तो रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिए और मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों रेसिपी को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने लिया है 300 ग्राम प्रॉन, इसे चिंगड़ी मछली भी कहा जाता है हमारे यहाँ। और इसी के साथ हमने लिया है तुरई, यहाँ पर इसे झींगा बोला जाता है, और लिया है साथ ही में दो आलू। दोस्तों पहले हम प्रॉन्स को क्लीन कर लेते हैं। प्रॉन्स को क्लीन करने के लिए पहले हमें क्या करनी है, इसकी मुंडी को इस तरीके से निकाल देनी है। ये देखिए, और इसके पीछे का जो है उसे इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से इसे क्लीन करनी है बहुत ही अच्छे से। इसे पीछे का टेल जो है उसे इस तरीके से निकाल देनी है। इसी तरीके से आपको सभी प्रॉन्स को क्लीन कर लेनी होगी। तो देखिए दोस्तों हमने प्रॉन्स को जो है वो क्लीन कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा नमक दे देंगे और इसकी सेल जो है उसे थोड़ा सा नमक देने के बाद उतार मतलब निकालेंगे तो वो जल्दी ही निकल जाती है। तो ये देखिए इस तरीके से आपकी आपको इसकी सेल को निकाल देनी है। ये देखिए, तो इस तरीके से हम सभी सेल को इसकी निकाल देंगे। तो देखिए दोस्तों अब प्रॉन्स जो है हमारी वो बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। अब इसे हम पानी में अच्छे तरीके से धो लेंगे। तो प्रॉन्स को दोस्तों हमने पानी में अच्छे तरीके से धो लिया है। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमने प्रॉन्स को साफ़ कर लिया है। तो अब हम तुरई और आलू को भी छील के काट लेंगे दोस्तों। तो ये देखिए इसे बीच में से इस तरीके से आपको काट लेनी है और इस तरीके से इसका छिलका जो है इसका निकाल देनी है। तो इस तरीके से दोस्तों हमें सभी झींगा को छील लेना है।
और दोस्तों आलू को दोस्तों आपको इस तरीके से काट लेनी है, ये देखिए। तो इस तरीके से हमने सभी आलू को काट लिया है। तो इस तरीके से हमें तुरई को काट लेनी है, लंबा लंबा पीसेस कर लेनी है। ये देखिए, हमारे यहाँ दोस्तों इसे झींगा बोला जाता है। आपके कंट्री में इसे क्या बोला जाता है आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। तो यहाँ पर हमने लिया है बहुत सारे लहसुन, हरी मिर्च और काली मिर्च। इसे हमें पीस लेनी है। सूखे मसाले पे हमने लेना है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और मेथी के दाने। तो हमने ये इसे पीस लिया है, हमने जो मसाले लिए थे। अभी हमने गैस ऑन कर लेनी है। ये देखिए, दो प्याज आपको इस तरीके से बारीक कट कर लेनी है। एक बार मैं आपको इंग्रेडिएंट्स दिखा देती हूँ। तो कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें दे देंगे सरसों का तेल। तो यहाँ पर हमने टू टेबलस्पून के करीब सरसों का तेल यूज़ किया है। तेल हमारी जैसे ही गर्म हो जाएगी, हम थोड़ा सा प्रॉन्स को फ्राई कर लेंगे। तो तेल हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें दे देंगे प्रॉन्स। प्रॉन्स को आपको इस तरीके से थोड़ा सा फ्राई कर लेनी है। थोड़ा सा हमने दे दिया यहाँ पर नमक। दोस्तों इसे हमारे कोलकाता में चिंगड़ी बोला जाता है। आपके इधर इसे क्या बोला जाता है आप प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। तो पाँच मिनट के करीब हम प्रॉन्स को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है दोस्तों, तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसे दोस्तों ज़्यादा चलाना नहीं है क्योंकि ये टूट जाएगी। ये देखिए, ये हमारी हो चुकी है। अब उसी तेल में हम थोड़ा सा आलू को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने आलू को भी पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेनी है। तो दोस्तों आलू हमारी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल देंगे और फिर से थोड़ा सा हमने तेल दे देना है। और तुरई को भी हमें फ्राई कर लेनी है। तो पाँच मिनट हम इसे भी फ्राई कर लेंगे।
इसके साथ दो हरी मिर्च हमने दे दिया। तो ये हमारी फ्राई हो चुकी है, अब हम इसे भी निकाल लेंगे। तो फिर से हमने टू टेबलस्पून के करीब ऑयल लिया है। क्योंकि हमने सभी सब्ज़ी को, प्रॉन्स को फ्राई कर लिया है, इसलिए ऑयल हम नहीं देंगे ज़्यादा। यहाँ पर हमने दे दिया थोड़ा सा मेथी के दाने। मेथी के दाने थोड़ा चटकने दें। इसके बाद हम दे देंगे मसाला। तो यहाँ पर हमने पिसा हुआ मसाला दे दिया है। मसाले को थोड़ा हम भून लेंगे। अब इसके साथ हम दे देंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और दे देंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। और इस सभी मसाले को हमने अच्छे तरीके से मिला देनी है। अब हम दे देंगे बारीक काटी हुई प्याज, इसके ऊपर दे देंगे। थोड़ा सा हम पानी दे देंगे यहाँ पर। प्याज को दोस्तों आपको फ्राई नहीं करनी है, ये देखिए। और इसी के साथ हम दे देंगे आलू। और दे देंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। नमक दोस्तों हमने मछली में दिया है तो आप उसी हिसाब से नमक दीजिएगा। देखिए हमने पानी दे दिया है। अब इसे ढक देंगे और आलू को थोड़ा गलने के लिए छोड़ देंगे। मीडियम फ्लेम पे आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दें और इसे आप ढक दें। तो हमने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है और इसे अब ढक के हम थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो दोस्तों 10 मिनट के बाद आलू जो है हमारी वो गल गई है। अब हम इसके अंदर दे देंगे तुरई और दे देंगे प्रॉन्स। देखिए इस तरीके से हम दे देना है। इसे अच्छे तरीके से मिला दें। और एक बार दोस्तों आप नमक को भी चेक कर लीजिएगा। नमक अगर आपका कम लगे तो आप इसके ऊपर नमक दे दीजिएगा। यहाँ पर हमने नमक चेक किया है, थोड़ा सा हमें नमक कम लग मतलब लगा है, इसीलिए हमने यहाँ पर नमक को यहाँ पर दे दिया है। आप भी एक बार चेक कर लेना। अब इसे हम ढक कर दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद देखिए हमारी जो सब्ज़ी है बहुत ही अच्छे से पक चुकी है ऑलमोस्ट। अब हम इसके ऊपर दे देंगे धनिया पत्ता।
यहाँ पर हमने बारीक काटी हुई धनिया पत्ता दे दिया है। अब हम दोस्तों इसे पाँच मिनट और पका लेंगे मछली को। जब तक मछली की मतलब कढ़ाई से हमारी तेल ना निकल के आ जाए, तब तक हम इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए कितनी सुंदर बनी है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो ये हमारी ऑलमोस्ट हो चुकी है, आप देख ही सकते हो, बहुत ही सुंदर खुशबू आ रही है दोस्तों। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए, तो हम हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक देंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसे एक बाउल में निकाल के आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारी मछली जो कितनी सुंदर बनी है। तो इसे मैं एक बाउल पे आपको निकाल के दे, दे दिखाती हूँ। तो आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों मेरे साथ इतने टाइम बिताने के लिए।